दोस्तों याद रहे, यूट्यूब हमारे इस वीडियो की नोटिफिकेशन उन्नीस लाख सब्सक्राइबर्स में से सिर्फ हजार लोगों को ही भेजेगा और थोड़ी देर में इस वीडियो को भी गायब कर देगा, क्योंकि उसे अश्लीलता से ज्यादा पैसे मिलते हैं, न कि हमारे जैसे ज्ञानवर्धक वीडियो से। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि हम और वीडियोस लाते रहें तो कृपया इसे इतना शेयर करें कि यूट्यूब के मुंह पे तमाचा लग सके। हम ये पूरे यकीन के साथ कह सकते हैं कि हम सभी यहाँ जानवरों से प्यार करते हैं, चाहे वो घर पे आपका पालतू जानवर हो या फिर कोई जंगली जानवर। बड़े हो या छोटे, हर किस्म के जानवर आप अपने आसपास देख सकते हैं और शायद उनमें से कुछ जानवर आपके फेवरेट भी बन गए हों। लेकिन आज हम आपको अपनी इस वीडियो में दुनिया के सबसे बड़े और हैरान कर देने वाले समुद्री जीवों के बारे में बताएंगे और शायद इनमें से कुछ जानवरों के बारे में आपने पहले कभी सुना भी नहीं होगा। Number one, Sea Rex the Kronosaurus. Kronosaurus, जिसका मतलब है क्रोनोस की छिपकली, एक छोटी गर्दन वाले प्लियोसॉर का एक्सटिंक्ट स्पीसी है। इनकी लंबाई लगभग नौ से दस दशमलव नौ मीटर की होती है। ऐसा कहा जाता है कि ये प्लियोसॉर की प्रजाति का सबसे विशाल रेप्टाइल था। अगर हम इसके नाम की बात करें तो दोस्तों इसका नाम ग्रीक टाइटन के लीडर क्रोनोस के नाम पर रखा गया है। अपने तेज लंबे और नुकीले दांत के लिए मशहूर क्रोनोसॉरस एक ही झटके में अपने शिकार को मार गिराते हैं। इनका लंबा शरीर, छोटी गर्दन और सख्त शरीर इनको वाकई में एक भयानक और शक्तिशाली जीव की कैटेगरी में शामिल करता है। Number two, the giant mosasaur. Mosasaur को जायंट मोसासौर इसकी लंबाई की वजह से कहा जाता है। मोसासौरस की लंबाई सत्रह दशमलव छह मीटर तक हो सकती है। मोसासौरस का स्कल बहुत ही मजबूत और फ्लेक्सिबल माना जाता है। ये बहुत ही उम्दा शिकारी थे, लेकिन इनकी सूंघने की शक्ति बहुत ही कमजोर थी, जो अक्सर इनको मात दे जाते थे। लेकिन इनका बेहतरीन विजन इनकी इस कमजोरी को छुपा लेता है। Number three, Sarcosuchus the super critical. Sarcosuchus, जिसे आमतौर पर सुकर क्रोक कहा जाता है, मगरमच्छ की एक्सटिंक्ट प्रजाति है। शुरुआती क्रेटेशियस एरा में ये अफ्रीका में रहा करते थे। ये मरीन क्रीचर जब पूरी तरह से अडल्ट स्टेज में पहुंच जाता है तो माना जाता है कि सार्कोसुकस एक सिटी बस के बराबर हो सकता है और इसका वजन आठ टन तक होता है। सबसे बड़ा जीवित मगरमच्छ यानी कि सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, जिसे हम सबसे बड़ा क्रॉक मानते हैं, इसकी लंबाई के दो तिहाई से भी कम है। Number four, Liopleurodon. Liopleurodon, जिसका मतलब है स्मूथ साइडेड टीथ, प्लिंसोरिएडा से संबंधित बड़े मांसाहारी मरीन रेप्टाइल्स का एक जीन्स है। लियोप्लूरोडॉन की दो प्रजातियां हैं, एल फेरॉक्स और एल पीचडेरस, जो मिडिल जुरासिक एरा के कैलोवियन स्टेज के दौरान रहते थे। इनके स्कल की स्टडीज से पता चला है कि ये कुछ स्पेसिफिक स्मेल्स के सोर्स का पता लगाने के लिए अपने नॉस्ट्रिल्स से पानी को स्कैन कर सकते हैं। हाल ही में हुई रिसर्च में यह भी पाया गया कि ये एक शक्तिशाली स्विमर हैं। उन्नीस सौ निन्यानवे में बी बी सी की television series walking with dinosaurs में लियोप्लूरोडॉन फेरॉक्स को डेढ़ सौ टन तक वजनी और पच्चीस मीटर लंबे विशालकाय राक्षस के रूप में दिखाया गया है। Number five, Leviathan melvillei.
लेविटन, जिसे साइंटिफिक भाषा में लिवायतन मिलविली के नाम से भी जाना जाता है, एक प्री हिस्टोरिक वेल है जो लगभग तेरह मिलियन साल पहले मियोसिन काल के दौरान रहती थी। इसको पहली बार दो हज़ार आठ में डिस्कवर किया गया था। दरअसल पेरू के कोस्टल डेजर्ट से इसके कुछ फॉसिल्स को खोजा गया था। फॉसिल्स मिलने के बाद दो हज़ार दस में इस वेल का नाम रखा गया था लिवियतन मिलविल। लेविटन का स्कल करीब दस फुट लंबा होता है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा आकार है। उसके स्कल के साइज की मदद से वैज्ञानिक ये अनुमान लगाने में सफल हुए हैं कि ये प्री हिस्टोरिक वेल लगभग पचास फीट लंबी थी और इसका वजन लगभग पचास टन या दस हजार पाउंड था। इसका मतलब है कि इसका वजन एक हाथी के वजन से छह गुना से भी ज्यादा था। लेविटन के बारे में सबसे दिलचस्प बातों में से एक ये है कि बाकी वेल्स की तरह ये प्लैंकटन को अपना भोजन नहीं बनाती हैं। वास्तव में ये मांसाहारी होती हैं, जिसका मतलब यह है कि उनका पसंदीदा खाना मांस होता है। कुछ पेलियोन्टोलॉजिस्ट ऐसी संभावनाएं भी जताते हैं कि ये सील, डॉल्फिन और शायद वेल्स का भी शिकार करती थीं। Number six, Titanoboa. Titanoboa सांपों की दुनिया का विशाल नाग दक्षिण अमेरिका के जंगलों में डायनासोर के एक्सटिंक्ट होने के लगभग पांच मिलियन साल बाद आए। इस प्रीहिस्टोरिक प्रजाति की लंबाई पचास फीट तक हो सकती है और इसका वजन करीब ढाई हजार पाउंड। अगर इसका कंपैरिजन हम पोलर बियर से करें तो ये पोलर बियर की तुलना में लगभग दो गुना भारी होता है। टाइटन बोआ मैक्सिमम तीन फीट चौड़ा हो सकता है। हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट वाले जंगलों में टाइटनोबोआ बिल्कुल सही फिट होता है। टाइटनोबोआ एक बेहतरीन शिकारी होते हैं और वो इसलिए क्योंकि इनकी भूरी त्वचा इनको अपने एनवायरनमेंट में पूरी तरह से ढक लेती है, जिस वजह से कभी भी इनका शिकार इनको देख नहीं पाता और खुद ब खुद मौत के मुंह में चला जाता है। Number seven, Helicoprion. समुद्र में रहने वाले जीवों में सबसे खतरनाक शार्क्स को माना जाता है और अगर बात हेलिकॉप्रियन शार्क की करें तो ये एक आम शार्क से कई गुना ज्यादा बड़ी और खतरनाक होती है। इस शार्क की खास बात है इसके नुकीले दांत। इस शार्क में पुराने और नए दांत दोनों ही पाए जाते हैं, जिस वजह से ये देखने में बहुत ही भयानक और अजीब लगती है। हेलिकॉप्रियन में पाया जाने वाला टूथ वर्ल इस शार्क के लोअर जॉ में प्रोड्यूस हुए सभी दांतों का रिप्रेजेंटेशन करता है। जैसे जैसे ये शार्क्स बड़ी होती हैं, इनके पुराने और छोटे दांत सेंटर में आ जाते हैं और बड़े और नुकीले दांत साइड में हो जाते हैं, जिससे इनको शिकार करने में आसानी होती है। थल्टोकॉन सैरोफैगस, जिसका मतलब है lizard eating sovereign of the sea, एक बहुत ही विशाल और डरावना सी क्रीचर है। इसकी विशालता का अंदाजा आप इसके साइज से लगा सकते हैं। ये कम से कम अट्ठाईस फीट आठ दशमलव छह मीटर तक लंबे हो सकते हैं। वैज्ञानिकों को मिले फॉसिल्स से यह अनुमान लगाया गया है कि ये जायंट सी क्रीचर्स लगभग दो सौ चौवालीस मिलियन साल पहले ट्रायसिक एरा के दौरान पाए जाते थे। Number nine, Dunkleosteus. Dunkleosteus एक बड़ा प्लैकोडर्म आर्थ्रोपोड मछली था जो लगभग तीन सौ अस्सी से तीन सौ साठ मिलियन साल पहले डेवोनियन एरा में रहता था। ये दस मीटर यानी तैंतीस फीट तक बढ़ सकता था और अपने समय का Top शिकारी था। इसकी गिनती पैलियोजोइक एरा के Top शिकारियों में भी की जाती है। बाकी मछलियों की तुलना में ये अपनी पावरफुल बाइट के लिए मशहूर था।
ये ग्रेट व्हाइट शार्क सहित सभी मॉडर्न शार्क्स के कंपैरिजन में सबसे आगे था। इसके पास न सिर्फ सबसे शक्तिशाली काटने की एबिलिटी थी, बल्कि इसके काटने की स्पीड भी आपको हैरान कर देगी। ये एक सेकंड के पचासवें हिस्से में अपना मुंह खोलते हैं, जिससे एक पावरफुल सक्शन पैदा होता है जो शिकारी को अपने मुंह में खींच लेता है। Number ten, Jaekelopterus giant sea scorpion. सबसे असामान्य सी क्रीचर्स में यूरिप्टेरिडस की गिनती की जाती है। यूरिप्टेरिडस यानी कि समुद्री बिच्छू। इन जायंट स्कॉर्पियंस में से कुछ इंसान के हाथ के आकार के थे, जबकि कुछ आदमी से भी बड़े थे और पृथ्वी पर सबसे बड़े आर्थ्रोपॉड में से एक थे। ये नुकीला समुद्री राक्षस ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी के दो वैज्ञानिकों के द्वारा खोजा गया था। ये जानवर चार सौ मिलियन साल पहले के प्री डेवोनियन एरा से आया था और समुद्र की जगह मीठे पानी के सिस्टम में रहता था और शिकार करता था। Number eleven, Architeuthis dux giant sea squid. Architeuthis dux ocean में पाया जाने वाला अब तक का सबसे बड़ा सेफलोपॉड, सबसे बड़ा मोलस्क और शायद सबसे बड़ा इन्वर्टिब्रेट है। ये लंबाई में अठारह मीटर तक लंबा हो सकता है, लेकिन इतनी लंबाई वाले स्क्विड शायद ही कभी रिपोर्ट किए गए हैं। अभी तक के ज्यादातर रिकॉर्ड देखे जाएं तो छह से बारह मीटर की औसत लंबाई वाले स्क्विड देखे गए हैं। डक्स के छोटे ओविड फिन्स असाधारण रूप से बहुत लंबे टेंटिकल्स होते हैं, जो कि इस स्पीसी के डिस्टिंग्विश्ड फीचर्स हैं। हाल ही के अनुमानों में यह पाया गया है कि एक फीमेल डक्स का साइज मैक्सिमम बारह मीटर से तेरह मीटर होता है और मेल डक्स दस मीटर तक लंबा होता है। एक फीमेल डक्स मेल की तुलना में ज्यादा लंबे और वजन वाले होते हैं। Number twelve, Basilosaurus. Basilosaurus एक बहुत ही खतरनाक, तेज और नुकीले दांत वाला सी क्रीचर था जो चालीस से पैंतीस मिलियन साल पहले समुद्र में रहता था। ये करीब पचास साठ फीट लंबे हो सकते थे। अगर हम इनके नाम की बात करें तो इनके नाम का मतलब है किंग लिजर्ड, लेकिन वास्तव में बासिलोसॉरस एक छिपकली नहीं बल्कि अजीब से दिखने वाली भयानक व्हेल थी। इनका स्केलेटन इतना लंबा और पतला है कि ये लगभग सांप जैसा दिखता है। अभी भी बासिलोसॉरस के बारे में बहुत कुछ ऐसा है जिसे हम नहीं जानते हैं, क्योंकि इसके शरीर के कुछ हिस्से वैज्ञानिकों की खोज से पहले ही नष्ट हो गए। बेसिलोसॉरस अपने समय का सबसे बड़ा मांस खाने वाला सी क्रीचर था और ये क्लाइमेट के बदलने की वजह से एक्सटिंक्ट हो गया। Number thirteen, the giant oarfish. Oarfish दुनिया की सबसे लंबी बोनी फिश है। इसके बारे में पहली बार सत्रह सौ बहत्तर में बात की गई थी, लेकिन इन्हें बहुत कम ही देखा गया है क्योंकि जायंट ओरफिश काफी गहराई में रहते हैं। विशाल ओरफिश को लगभग तीन हज़ार तीन सौ फीट तक की गहराई तक देखा जा सकता है। ये छप्पन फीट की लंबाई तक बढ़ सकती हैं और इनका वजन छह सौ पाउंड तक हो सकता है। इन मछलियों को अलग अलग नामों से जाना जाता है। छोटी मछलियों की तरह दिखने की वजह से इन सिल्वर फिश को कभी कभी हेरिंग स्किंग भी कहा जाता है। इनके पिक्टोरल फिन्स ओरफिश की स्पीसीज से काफी मिलते जुलते हैं, जिसकी वजह से इनका नाम जायंट ओरफिश रखा गया। अपने पतले लाल रंग के फिन्स के कारण इनको पलाऊ में रूस्टर फिश कहा जाता है, तो वहीं कुछ लोग उनके शरीर की बनावट की वजह से इन्हें रिबन फिश भी कहते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, कुछ जगहों में ये फिश ट्रेडिशनल इंपॉर्टेंस भी रखती हैं। जापान में ओरफिश को messenger from the sea gods palace के रूप में जाना जाता है और वहां के लोगों का मानना है कि अगर बहुत सी मछलियां समुद्र से बाहर निकलकर किनारे पे आ जाएं तो ये आने वाले भूकंप का संकेत हो सकता है।
Number fourteen, Tanystropheus. Tanystropheus एक छह मीटर लंबा रेप्टाइल था जो मिडिल से लेट ट्राइसिक एरा तक इस धरती पे पाया जाता था। इसकी लंबी गर्दन इसको दूसरे रेप्टाइल्स से अलग और खतरनाक बनाती थी। इसकी गर्दन तीन मीटर तक लंबी हो सकती है। इसकी मेन डाइट क्या थी, इस पर काफी सालों तक डिबेट होती रही है और अभी तक साफ तौर पे इनकी डाइट के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। हालांकि हाल ही में कुछ स्टडीज के मुताबिक इनको एक मांसाहारी रेप्टाइल माना जाता है। Number fifteen, goblin sharks. Goblin shark गहरे समुद्र में रहने वाली एक रेयर स्पीसीज है। इनको कभी कभी लिविंग फॉसिल्स भी कहा जाता है। गॉब्लिन शार्क के बारे में इंटरेस्टिंग बात यह है कि गॉब्लिन शार्क में ब्लड जैसा दिखने वाला लंबा और फ्लैट स्नाउट होता है। इस स्नाउट की लंबाई उम्र के साथ कम होती जाती है। एक अडल्ट गॉब्लिन शार्क आमतौर पर तीन से चार मीटर तक लंबी हो सकती है, लेकिन साल दो हज़ार के दौरान एक विशाल फीमेल गॉब्लिन शार्क को देखा गया था जिसकी लंबाई लगभग पाँच दशमलव चार से छह दशमलव दो मीटर बताई गई थी। ये खोज इस बात की ओर इशारा करती है कि यह प्रजाति अपनी एवरेज लंबाई से भी ज्यादा बढ़ सकती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।